ये वीडियो GRN की स्क्रीन पर mode of payment के बारे में है जब हम GRN बनाते हैं तो GRN की स्क्रीन पर या cash दे सकते हैं mode of payment या credit दे सकते हैं cash का मतलब है हम उसी वक्त supplier को पैसे दे रहे हैं इस समान के जो हम receive कर रहे हैं और credit का मतलब है उसके ledger में add कर रहे हैं जो बाद में supplier payment की screen से हम उसको payment करेंगे जब हम cash की entry करते हैं तो वो cash system के अंदर total outflows में show होता है जिसकी हम detail भी देख सकते हैं जब हम day end करते हैं तो outflow की detail देखें तो उसमें supplier payment भी आ रहे होते हैं और अगर हम credit करते हैं तो वो supplier के ledger में reflect होता है इन दोनों सूरत में जब हम cash पे payment करते हैं तो ledger के अंदर एक entry जरूर जाती है और वो entry purchase की और उसी वक्त immediate एक payment की जैसे जैसे ही लिया ledger में entry की और साथ ही payment कर दी और balance offset हो जबके cash के बजाए जब credit mode of payment होता है तो वो ledger में एक entry चली जाती है purchases की और फिर जब हम supplier की payment की screen पर जाकर payment करते हैं तो फिर यहाँ पर ledger में payment की entry आती है